Very good evening my dear friends, अगर आप मेरी आवाज सुन पा रहे हैं तो एक बार चैट बॉक्स में यस लिख देना। Very good evening my dear friends, अगर मेरी आवाज आप तक पहुंच रही है तो एक बार चैट बॉक्स में यस लिख देना। चलिए, तो आपके मैसेजेस आ रहे हैं कि यस सर, हम आपकी आवाज सुन पा रहे हैं। तो सभी को हाय हेलो नमस्ते। उम्मीद करते हैं जी आप सभी बहुत बढ़िया हैं। थोड़ी थोड़ी टेंशन हो रही होगी आप सभी को और बिल्कुल नॉर्मल है, एग्जामिनेशन नज़दीक है और आपने अच्छे से तैयारी की है तो थोड़ी बहुत टेंशन होना तो बिल्कुल यहाँ पे लाजमी है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो my dear friends, यहाँ पे आज आपके साथ हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ Most Expected MCQ जो कि Environment से हमारे पेपर में पूछे जा सकते हैं। तो हमने एनालाइज किया कि कैसे सवाल पूछे जा रहे हैं अब तक और उन्हीं सवालों के बेसिस पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आपके साथ डिस्कस करेंगे कि अगर ऐसे पॉइंट्स पे आपके पास दोबारा सवाल आ जाए तो आप उसका आंसर यहाँ पे दे सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज के सेशन को। तो शुरू करने से पहले एक बार जल्दी से आपको हमारे कोर्सेज के बारे में बता देता हूं। Paper 1 जनरल पेपर के लिए मिनी कॉम्बो पैक और complete combo pack, paper 2 commerce के लिए free snapshot notes, unit wise past papers, NTA वाले फॉर्मेट में टेस्ट सीरीज और सभी यूनिट्स का वीडियो कोर्स आप अवेल कर सकते हैं। तो बिना कोई टाइम वेस्ट करते हुए बढ़ते हैं हमारे आज के पहले सवाल की तरफ। देखते हैं इसका आंसर हमें कहां से सही मिलता है। बिल्कुल सीधा सीधा सवाल है जी। India accounts for approximately dash percent of the global greenhouse gases emissions. तो my dear friends, आप सभी जानते हैं कि ग्रीन हाउस गैसेस का जो एमिशंस है हमारे एनवायरनमेंट के लिए कितना खतरनाक है। आपसे पूछा गया कि पूरे वर्ल्ड में जो ग्रीन हाउस गैस एमिशंस हो रही हैं उसमें इंडिया की हिस्सेदारी कितनी है, इंडिया का शेयर उसमें कितना है, ये आपसे यहाँ पे पूछ रहे हैं। सर, ग्रीन हाउस गैसेस हमारे लिए क्यों हानिकारक है? ये इसीलिए हानिकारक है कि आपकी ये सन रेज को ट्रैप कर लेती हैं और हमारी अर्थ को गर्म कर देती हैं और इसे ग्रीन हाउस इफेक्ट का नाम भी दिया जाता है। अ, स्वाति, कोई दिक्कत की बात नहीं है। देखो, आप सभी को लगेगा कि हम सब कुछ भूल रहे हैं, बट आप चीजों को जब देखोगे, जब आपके सामने कोई सवाल आएगा तो आप ऑटोमेटिकली रिकलेक्ट कर पाओगे। ये थोड़ी सी टेंशन है जो एग्जामिनेशन से पहले होती है और इसी वजह से आपको लग रहा है। आप माइंड को फ्री रखिए, स्ट्रेस फ्री रखिए, आप डेफिनेटली एग्जामिनेशन में अच्छा करेंगे। पॉजिटिव रहिए, कॉन्फिडेंट रहिए, आपने तैयारी की है, आपको रिजल्ट यहाँ पर डेफिनेटली मिलेगा। तो आंसर्स मेरे पास यहाँ पे आ चुके हैं आप सभी के, बी ए बी, काफी सारे आंसर्स हैं ऑप्शन नंबर बी के, और ऑप्शन नंबर बी वाले जो मेरे फ्रेंड्स हैं उनका आंसर यहाँ पे बिल्कुल सही है। तो my dear friends, जो हमारे पास डाटा अवेलेबल था, ये बेसिकली मुझे जो मिला काफी सारा सोर्सेज पे तो नहीं मिला इसके बारे में कुछ मुझे, तो मुझे बताया गया जी इंडिया जो एमिट करता है around three giga tons equivalent of green house gases each year, about two and half tons per person, which is half the world average, emits seven percent of the global emission. जो हमारी ग्लोबल एमिशंस है उसका सात परसेंट जो है वो इंडिया एमिट करता है, यहाँ पे ये बात लिख रखी है, तो ये आपको पता होनी जरूरी है और इसी तरीके के सवाल एग्जामिनेशन में देखने को भी मिल रहे हैं। चलिए तो बढ़ते हैं आज के अगले सवाल की तरफ। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। Which among the following countries emits the highest quantum of carbon dioxide in the world? बताइए जी इनमें से कौन सी कंट्री है जो कि पूरे वर्ल्ड में सबसे ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड की एमिशन करती है? India, China, US, Russia. Urvashi शुरू में पूछ रहे थे, आई देखिए असेसमेंट ये 2021 करके जाइए आप, उसी से पूछना चाहिए सवाल तो। चलिए आप सभी के आंसर आ रहे हैं ऑप्शन नंबर बी के, और कुछ यूएस के भी आंसर आ रहे हैं, कुछ सी के आ रहे हैं। देखिए बी और सी में कंफ्यूजन लग रहा है। इतना तो तय है कि हमारा जो इंडिया है सबसे ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड एमिट, एमिट नहीं करता। तो कौन एमिट करता है सबसे ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड? आपका चाइना जो है सबसे ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड के एमिशन करता है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं carbon dioxide emissions by countries, और यहाँ पे नंबर वन पे हमारा है जी चाइना। आपसे रैंकिंग भी पूछ सकते हैं एग्जामिनेशन में कि इनको ऑर्डर में अरेंज करके बताओ। पहला है जी चाइना, फिर है यूनाइटेड स्टेट्स, और फिर तीसरे नंबर पे है इंडिया। तो यहाँ पे भी आपने देखा होगा कि इंडिया जो है यहाँ पे थर्ड लार्जेस्ट जो है ग्रीन हाउस गैस एमिशंस का एमिटर है, और यहाँ पे इंडिया जो है कार्बन डाइऑक्साइड एमिशंस में थर्ड नंबर पे ही हमारा आता है। चाइना है टॉप पे, फिर है यूएस और फिर है इंडिया। तो ये जो आपको ऑर्डर है ये आपको याद रखना, ये आपको पता होना चाहिए। ऑर्डर बहुत जरूरी है, ये आपको इसे याद रखना है। चलिए जी बढ़ते हैं आज के अगले सवाल की तरफ। सर अगला सवाल भी कुछ ऐसा ही लग रहा है। हाँ जी बिल्कुल ऐसा सही सवाल है, क्योंकि ऐसे सही एग्जाम में आ रहे हैं। Which among the following countries is the highest producer of greenhouse gases when measured on a per capita basis? Sir आप तो ग्रीन हाउस गैसेस के पीछे ही पड़ गए, एनटीए भी पीछे पड़ा हुआ है। अब मैं पूछ रहा हूं कि पर कैपिटा बेसिस पे कौन सबसे ज्यादा बड़ा एमिटर है? सर पर कैपिटा का क्या मतलब है? अगर हम अपनी ग्रीन हाउस गैस एमिशंस को डिवाइडेड बाय पॉपुलेशन कर दें तो हमारी पर कैपिटा एमिशंस निकल कर आ जाएंगी। तो पर कैपिटा एमिशंस में कौन टॉप पे है? US, China, India, Japan.
हाँ जी, सबको वेरी गुड इवनिंग जो भी हमारे साथ अभी देर से जुड़े हैं। आंसर आ रहे हैं US China, US China, majority कह रही है ऑप्शन नंबर ए, और मेजॉरिटी यहाँ पे बिल्कुल सही जवाब मुझे दे रही है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं जी, एब्सोल्यूट बेसिस पे और पर कैपिटा बेसिस पे आपको यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड एमिशंस के बारे में जानकारी दे रखी है। तो आप देखेंगे यहाँ पे, देखेंगे यहाँ पे कौन से हैं जी top green house gas emitters हमारे। आप देख रहे हैं जी, अगर हम एब्सोल्यूट बेसिस पे बात करें तो टॉप पे हमारा आता है चाइना, फिर है यूएस, फिर हमारा है इंडिया। अगर हम यूरोपियन यूनियन को इकट्ठा जोड़ दें, सारी यूरोपियन यूनियन की कंट्रीज को इकट्ठा जोड़ दें, तो वो इंडिया और यूएसए के बीच में आ जाता है। अदरवाइज अगर अलग-अलग देखें इन कंट्रीज को तो वो नीचे ही हमारा रहता है। अगर पर कैपिटा बेसिस के हम देखें, पर कैपिटा बेसिस मतलब पर पर्सन अगर देखें एमिशंस हमारी, तो टॉप पे हमारा है यूएसए, फिर हमारा है रशिया, फिर हमारा है जापान, फिर है चाइना, फिर है ईयू, और इंडिया तो कहीं नीचे जाके है जी, इंडिया तो कहीं नीचे जाके आपका आता है। तो यहाँ पे my dear friends top पे आपका यूएस है, फिर रशिया है, फिर जापान है, इंडिया तो कहीं नीचे जाके आता है, और इसीलिए आपका आंसर यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए ही बनना था। हाँ बिल्कुल, क्योंकि पर कैपिटा बेसिस में यूएसए हमारा ऊपर क्यों आ गया, क्योंकि चाइना की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, पॉपुलेशन से डिवाइड किया तो पर कैपिटा इमिशंस कम हो गई। इंडिया की भी पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है और इसीलिए पर कैपिटा बेसिस में इंडिया भी नीचे पहुँच जाता है। यूएसए की पॉपुलेशन कम है, इसीलिए पर कैपिटा बेसिस में यूएसए ऊपर रहता है। बिल्कुल सही एनालाइज करके बताया, डीआई स्किल्स भी आपको यहाँ पे टेस्ट हो गए, बहुत बढ़िया। चलो अगले सवाल की तरफ बढ़ जाते हैं जी। सवाल नंबर चार आपकी स्क्रीन पे है। Which among the following sectors account for the highest greenhouse gas emissions in India? बाप रे बाप, सर आप तो ग्रीन हाउस गैस इमिशंस के बिल्कुल हाथ धो के पीछे पड़ चुके हो। आप पूछ रहे हो कि अब कौन से सेक्टर जो है सबसे ज्यादा ग्रीन हाउस गैस की इमिशंस करता है? क्या एनर्जी, एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट्री या फिर वेस्ट? कौन सा सेक्टर है जी? सर ये तो बहुत आसान है। क्या ऐसे सवाल भी आते हैं पेपर में? बिल्कुल ऐसे सवाल ही तो आ रहे हैं पेपर में। ऐसी चीजों के बारे में तो आपको जानकारी होनी चाहिए। मैंने यहाँ पे आपसे सीधा सीधा सवाल पूछ लिया, पेपर वाला क्या कर सकता है? पेपर वाला करेगा जी एनर्जी, एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट्री, वेस्ट, इनको एक सीक्वेंस में अरेंज करके दे देगा, इसके चार ऑप्शन बना देगा, किसी में एनर्जी पहले, किसी में एग्रीकल्चर पहले, ऐसे खेलने की कोशिश करेगा ऑप्शंस के साथ, आपको कंफ्यूज करेगा। तो आपको बारीकी में नॉलेज होना बहुत जरूरी है। आंसर्स आपके आ रहे हैं option number A B D, B A D कह रहे हैं सारे।
बी ए डी क्यों कह रहे हो? मैंने अभी आपको जो लिंक दिखाया था विकिपीडिया वाला, उसमें क्या लिख रहे थे आ, कि हमारा जो मेन सोर्स है वो है कोल। कोल का इस्तेमाल कहाँ करते हैं हम? हमारे थर्मल पावर प्लांट्स में, हमारी एनर्जी प्रोडक्शन करने में। तो यहाँ पे बताए गए हैं जी। सर थोड़ा सा जूम कर देते तो बढ़िया रहता, लो जी जूम कर देते हैं। आ, देख सकते हैं आप यहाँ पे कि हमारा ग्रीन हाउस गैस के सोर्सेज अगर हम देखें तो energy in India is the main source. Energy जो है वो सबसे बड़ा सोर्स है यहाँ पे, इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन, ये सब चीजें हमारे जो है सबसे बड़ी सोर्स यहाँ पे बन रखी हैं। एग्रीकल्चर इमिशंस और वेस्ट वगैरह तो आपका कहीं नीचे आता है, एनर्जी जो है वो आपका सबसे बड़ा कंट्रीब्यूटर है to green house gas emissions. तो ये my dear friends आपको चीजें पता होनी चाहिए। आपकी जो एनर्जी है वो आपकी सबसे ऊपर है, बाकी सब चीजें आपकी नीचे हैं, बाकी सब चीजें आपकी नीचे आ रही हैं। एनर्जी जो है वो आपकी सबसे ऊपर है, एनर्जी का आपका सबसे ज्यादा इमिशंस होता है ग्रीन हाउस गैसेस का। तो लिख भी रखा है यहाँ पे, in India 68.7% of the green house gas emissions come from the energy sector. और इसके बाद हमारा है एग्रीकल्चर, फिर है इंडस्ट्रियल प्रोसेसेस, फिर है land use changes and forestry, और फिर आपका आता है वेस्ट। ये कंट्रीब्यूट करते हैं 19.6, 6%, 3.8 and 1.9% respectively to the green house gas emissions. तो इनका ऑर्डर भी आपको यहाँ पे मिल गया जी, ऑर्डर भी यहाँ पे मिल गया कि पहले एनर्जी है, फिर एग्रीकल्चर है, फिर इंडस्ट्रियल प्रोसेसेस हैं, फिर फॉरेस्ट्री है, और फिर आखिरी में आपका वेस्ट है। टॉप पे एनर्जी है आपका, फिर एग्रीकल्चर आता है। इस चीज को याद रखना है, एग्जामिनेशन आने तक भूलना नहीं है। चलो जी याद रखेंगे अब इसको। अगले सवाल पे चलते हैं, अगले सवाल पे आ जाते हैं जल्दी से। अगले सवाल पे आ गए। Pollutants produced by vehicle exhaust include. हमारे जो व्हीकल के एग्जॉस्ट होते हैं उनसे कौन से पॉल्यूटेंट निकलते हैं? आप सभी चलाते हैं कार, स्कूटर, बाइक सब चलाते हैं, तो पूछ रहे हैं जी उनसे कौन से गैसेस यहाँ पे निकलते हैं? Carbon monoxide, sulphur dioxide, nitrogen dioxide, volatile organic compounds. बताइए जी कौन से निकलते हैं, बताइए। चलिए बताइए जी, देखते हैं किस किस का आंसर यहाँ पे सही आता है। आंसर्स आ रहे हैं ए और सी के, ए सी और डी का आंसर भी अब आना शुरू हुआ है, डी का आंसर भी आपका आना शुरू हुआ है अब।
देखिए अगर मैं बात करूं कि पॉल्यूटेंट्स हमारे कौन से हमारे व्हीकल एग्जॉस्ट में से निकलते हैं, तो my dear friends carbon monoxide, आपके hydrocarbon, nitrogen oxide, particles, volatile organic compounds, ये सल्फर डाइऑक्साइड, ये सभी आपके व्हीकल एग्जॉस्ट में से निकलते हैं। ये सभी जो हैं आपके व्हीकल एग्जॉस्ट में से निकलते हैं। आप देख सकते हैं कि कौन कौन से पॉल्यूटेंट्स हमारे व्हीकल्स में से निकलते हैं, तो ऑलमोस्ट आप देख सकते हैं कि सभी यहाँ पे आपके आ रहे हैं। तो और साथ में ये भी बोला गया कि हाइड्रोकार्बन्स और नाइट्रोजन ऑक्साइड जो आपके हैं वो सनलाइट के अंदर रिएक्ट करते हैं और ग्राउंड लेवल ओजोन की भी इससे फॉर्मेशन होती है, और ग्राउंड लेवल ओजोन जो है वो अल्टीमेटली फोटोकेमिकल स्मोक में भी रिजल्ट कर जाता है और हमारे को रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स और लंग डिजीजेस भी इससे हो सकती हैं। तो ये सारे पॉल्यूटेंट्स जो हैं ये हमारे स्कूटर, कार, मोटरसाइकिल इन सब से एमिट हो रहे हैं, ये आपको पता होना जरूरी है। वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स पूछ रहे हैं, आई थिंक इस पे सवाल ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं एक लेक्चर के अंदर, बहुत जल्दी भूल जाते हैं आप चीजों को। बेंजीन वगैरह होते हैं जी हमारे वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स। चलिए डिटेल में जानना चाह रहे हैं तो एक बार इसे हम गूगल करके किसी अच्छे से सोर्सेस के बारे में कुछ पढ़ लेते हैं। चलिए तो बताया गया जी वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स आपके वो हैं जिनका काफी हाई वेपर प्रेशर होता है, लो वाटर सॉल्युबिलिटी होती है, आपके पेंट्स के अंदर, फार्मास्यूटिकल्स, रेफ्रिजरेंट्स के अंदर भी मिलते हैं, इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट्स के अंदर भी आपके मिलते हैं। They are emitted as gases from certain solids और लिक्विड्स। काफी वैरायटी ऑफ केमिकल्स से निकलते हैं आपके पेंट्स वगैरह, इन सब से निकलते हैं ये। जहां भी आप पेंट कराते हैं घरों पे, बिल्डिंग मटेरियल यूज करते हैं, जो आप क्लीन करने का सामान इस्तेमाल करते हैं, साफ सफाई करने के लिए जो केमिकल इस्तेमाल करते हैं, वहां से भी ये आपके निकलते हैं। और साथ ही साथ आपके जो फ्यूल्स हैं, आपके जो फ्यूल्स हैं जैसे व्हीकल्स में भी आपके फ्यूल डलते हैं ना, उसके अंदर भी इनका इस्तेमाल होता है। और यही कारण है कि यहाँ से वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स निकलते हैं और अगर हमारे शरीर में ये एंटर कर गए तो अगेन हमें नुकसान पहुंचा सकते हैं। तो वॉलेटाइल ऑर्गेनिक कंपाउंड्स जहां तक मुझे याद है पहले किसी टॉपिक में आपके साथ अच्छे से डिस्कस किए भी हुए हैं, तो एक बार उसे आप जरूर से देखना, एक बार उसे आप जरूर से चेक करना। चलो फिलहाल हम बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। फिलहाल बढ़ते हैं जी अगले सवाल की तरफ। चलो अब बताओ जी अगले सवाल का answer. Dash is the most abundant green house gas in the atmosphere. इनमें से कौन सी सबसे ज्यादा हमारे एटमॉस्फेयर में प्रेजेंट है ग्रीन हाउस गैस? सबसे ज्यादा अबंडेंट कौन सी है? Water vapour, carbon dioxide, methane और ओजोन। एनटीए वाले अगेन इसके अंदर आपको ऑर्डर देके सवाल पूछ सकते हैं। आपको ऑर्डर देंगे water vapour, carbon dioxide, methane, ozone लिखेंगे एक ऑप्शन में, एक में कार्बन डाइऑक्साइड पहले कर देंगे, तो ऐसे करके आपको कंफ्यूज करने की कोशिश करते हैं वो।
आंसर्स मेरे पास आ रहे हैं, मधु मेघानी ए कह रहे हैं, बाकी सभी बी और सी कह रहे हैं। इतनी ज्यादा कंफ्यूजन है क्या इसको लेकर कि सबसे ज्यादा अबंडेंट ग्रीन हाउस गैस कौन सी है? सबसे ज्यादा अबंडेंट ग्रीन हाउस गैस कौन सी है, इसको लेकर इतनी ज्यादा कंफ्यूजन है क्या? तो माय डियर फ्रेंड्स, जहां तक मैंने पढ़ा है, मेरे अकॉर्डिंग तो वाटर वेपर जो है वो most abundant green house gas है हमारे एटमॉस्फेयर के अंदर। आपको ये ऑर्डर दे रखा है हमारी ग्रीन हाउस गैसेस का। In order the most abundant green house gases in the earth's atmosphere are. आपको ये ऑर्डर यहाँ पे दे रखा है, इस ऑर्डर को याद कर लो। वाटर वेपर है सबसे पहले। Sir water vapour green house gas कैसे हो गया? हम तो मानते ही नहीं कि वाटर वेपर हमारी ग्रीन हाउस गैस है। बाकी कार्बन, मीथेन, शीथेन तो समझ आ जाती हैं, ये वाटर वेपर कैसे ग्रीन हाउस गैस हो गया? तो आप खुद दिमाग लगा के सोचिए जरा कि अगर हमारा जो पानी है, पानी अगर बॉयल होगा, पानी गर्मी में क्या होगा, हमारा जो वाटर है वो वेपर फॉर्म में कन्वर्ट हो जाएगा। गर्मी के कारण वेपर फॉर्म में कन्वर्ट होगा और वो हीट को क्या कर लेगा, अपने अंदर अब्जॉर्ब कर लेगा, और इस वजह से ये भी ग्रीन हाउस इफेक्ट का कारण बन जाता है। तो ये भी माय डियर फ्रेंड्स आपको पता होना जरूरी है, ये भी आपको पता होना जरूरी है। और आपका जो abundant green house gas atmosphere में है वो है वाटर वेपर, फिर है कार्बन डाइऑक्साइड, फिर है मीथेन, फिर है नाइट्रस ऑक्साइड, फिर है ओजोन, फिर है क्लोरोफ्लोरोकार्बन और फिर है हाइड्रोफ्लोरोकार्बन। तो ये आपका ऑर्डर है जी डिफरेंट ग्रीन हाउस गैसेस का। ओके, मधु कह रहे हैं मैंने कल ही गूगल किया था। चलो बहुत बढ़िया, केवल मधु ने यहाँ पे सही आंसर हमें दिया। अ, ऐसे आंसर दे रहे हो कि क्या बताएं आपको। लो मैं आपको गूगल ही करके दिखाता हूँ जी। Water vapour most abundant green house gas. लो जी, अ, पहला ही लिंक आ गया जी। Water vapour is the most important green house gas. It is true that is it is the largest contributor to the earth's green house effect. On average it probably accounts for about 60% of the warming effect. 60% of the warming effect जो है वो आपके वाटर वेपर के कारण ही हो रहा है। ये बात आपकी यहाँ पे लिख रखी है। देखो जी, मैं बिल्कुल आपको सही बता रहा हूं, वाटर वेपर आपके लिए इतना हानिकारक है, आपको पता ही नहीं था। ठीक है जी, याद रखना इस बात को। अगर मान लीजिए वाटर वेपर ना होता ऑप्शंस के अंदर तो आंसर आपका कार्बन डाइऑक्साइड हो जाता। हाँ जी, घर से करके जाओ।
हाँ, वाटर वेपर नहीं होगा ऑप्शन में, बिल्कुल तभी आंसर आपका कार्बन डाइऑक्साइड होगा। तो ये ऑर्डर आपको याद रखना है, इस ऑर्डर को रट लेना, इस पे सवाल पूछ सकते हैं। अब हम बढ़ जाते हैं जी हमारे अगले सवाल की तरफ। अगले सवाल की तरफ आ रहे हैं, इससे रिलेटेड भी सवाल एग्जामिनेशन की शिफ्ट में पूछ चुके हैं। Monazite sands in Kerala are famous for. तो केरला के अंदर हमारी मोनाजाइट सैंड्स मिलती हैं, बताइए जी किसके लिए वो फेमस है? Atomic minerals, geothermal energy, rich iron deposits या फिर लार्जेस्ट विंडमिल्स। बताइए जी क्यों फेमस है हमारी केरला की मोना जी? एक बार पढ़ लेना इंस्ट्रक्शंस को, हमने वीडियो भी बनाया था, उसमें बताया था सारा, उस वीडियो को दोबारा से शेयर कर देंगे। मैनेजमेंट वाले बच्चों के लिए वीडियो बनाया था जब उनका एग्जाम था, और वही चीज, सब चीजें आपके लिए भी रेलेवेंट है। इसका आंसर दीजिए सी बी ए बी। सही आंसर मुझे जो दिया है वो दिया है आवेश और नागलथा ने, इन्होंने मुझे सही आंसर जो है वो दिया है। माय डियर फ्रेंड्स, हमारे पास एटॉमिक एनर्जी, न्यूक्लियर एनर्जी की प्रोडक्शन के लिए यूरेनियम और थोरियम दो मेजर एटॉमिक मिनरल्स हैं। यूरेनियम और थोरियम के बारे में बताया गया कि यूरेनियम आपका कहां मिलता है जी? यूरेनियम आपका झारखंड में मिलता है, बिहार में मिलता है, यूपी में मिलता है, और साथ ही साथ आपकी मोनाजाइट सैंड जो है वो यूरेनियम रिच है और वो केरला में आपकी मिलती है, और साथ ही साथ कुछ आपको यूरेनियम उदयपुर राजस्थान में भी मिलता है। तो मोनाजाइट सैंड जो है उसमें एटॉमिक मिनरल्स मिलते हैं। थोरियम एक और एटॉमिक मिनरल है हमारा जो कि अगेन मोनाजाइट से डिराइव होता है, ये भी मेनली आपका केरला में मिलता है। इसके अलावा आपके कुछ और भी एटॉमिक मिनरल्स हैं, बेरिलियम और लिथियम, ये भी आपके एटॉमिक मिनरल्स हैं जो कि हमारे इंडिया के अलग-अलग पार्ट्स में मिलते हैं। तो मोनाजाइट सैंड जो है अक्सर इस पे सवाल पूछ सकते हैं, और आपको पता होना चाहिए कि मोना जी जो है, मोनाजाइट जो है वो आपकी केरला में पाई जाती हैं, और इसीलिए इसका आंसर जो है वो माय डियर फ्रेंड्स यहाँ पे मार्क नहीं किया। इसका आंसर है जी option number A, deposits of atomic minerals. Option number A इस सवाल का सही आंसर है। तो माय डियर फ्रेंड, सात सवाल आपके साथ डिस्कस हो चुके हैं और मैं देख रहा हूं अभी तक इस वीडियो पे लाइक इतने कम है और लोग मेरे साथ इतने ज्यादा जुड़ चुके हैं, मेरे फ्रेंड्स इतने ज्यादा हैं। तो यही दोस्ती है कि आपकी, हम आपके लिए सवाल ढूंढ कर ला रहे हैं और आप हमें लाइक भी नहीं कर सकते क्या? तो माय डियर फ्रेंड्स, यहाँ पे लाइक तो बनता है और लाइक करके ही अगले सवाल पे हम बढ़ने वाले हैं, लाइक करके ही अगले सवाल पे हम बढ़ने वाले हैं। आपके लिए ढूंढ ढूंढ के इंफॉर्मेशन लेकर आए हैं, सवाल ढूंढ कर लाए हैं जो कि एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है, और आप इन सवालों को पसंद नहीं कर रहे क्या? ऐसी बात है क्या?
चलिए तो my dear friends, अब बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं। सवाल नंबर आठ आपकी स्क्रीन पे आ गया जी। Consider the following statements regarding sulphur dioxide and nitrogen oxide and identify the correct code. Statement one है they are both emitted by thermal power plants. Statement two है they are technically not greenhouse gases but have an indirect impact on the atmosphere. आपको बताना है क्या स्टेटमेंट वन ट्रू है, टू ट्रू है, बोथ ट्रू है या फिर कोई भी इनमें से ट्रू नहीं है। सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड, बताइए जी। हाँ जी बिल्कुल, बहुत बढ़िया जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका लाइक करने के लिए। अब इस सवाल का आंसर भी बता दो जी। सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन ऑक्साइड क्या आपके थर्मल पावर प्लांट से निकलती हैं और क्या ये ग्रीन हाउस गैस हैं या नहीं है, ये भी आपसे पूछ रहे हैं। सर ग्रीन हाउस गैसेस को लेकर तो आप बहुत ही ज्यादा पीछे पड़ गए, आप इतने ज्यादा क्यों पॉजिटिव हो आप ग्रीन हाउस गैसेस को लेकर? आपका कोई अफेयर है इन गैसेस से? चलिए आपके आंसर्स यहाँ पे मेरे साथ आ, मेरे पास आने शुरू हुए हैं। A B C mixed answer आ रहे हैं मेरे पास, तो मिक्स्ड आंसर आ रहे हैं मेरे पास। My dear friends, ये दोनों स्टेटमेंट्स यहाँ पे बिल्कुल सही हैं, ये दोनों स्टेटमेंट्स यहाँ पे बिल्कुल सही हैं। अगर मैं बात करूं आपके थर्मल पावर प्लांट्स के एमिशंस के बारे में, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं थर्मल पावर प्लांट्स के एमिशन के बारे में तो कहा गया कि थर्मल पावर प्लांट जो है वो एक पावर स्टेशन होता है जी, जहां पे आपकी हीट एनर्जी को इलेक्ट्रिक एनर्जी में कन्वर्ट कर दिया जाता है और इस्तेमाल होते हैं हमारे फॉसिल फ्यूल्स जैसे कोल वगैरह इस्तेमाल होते हैं, और ऐसा करने से हमारे एनवायरनमेंट को भी काफ़ी नुकसान पहुंचता है। बताया गया जी कौन कौन सी गैसेज एमिट हो रही हैं, बताया गया है यहाँ पे क्या क्या बताया गया है। कार्बन डाइऑक्साइड कहा गया एक बहुत इंपॉर्टेंट गैस है जो कि यहाँ से एमिट होती है, ये ग्रीन हाउस गैस भी है, ग्लोबल वार्मिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल भी है। इसके बाद आया जी, इसके बाद कहा सल्फर डाइऑक्साइड जो है अनदर गैस है जो कि यहाँ से एमिट होती है। कहा गया कि ये टेक्निकली ग्रीन हाउस गैस आपकी नहीं है, टेक्निकली आपकी ये ग्रीन हाउस गैस नहीं है, बट हमारे एटमॉस्फेयर को इफेक्ट करती है, एटमॉस्फेयर पे इफेक्ट डालती है। कैसे इफेक्ट डालती है? हमारी सनलाइट जो है उसको स्कैटर करती है, क्लाउड फॉर्मेशन जो है उसको इफेक्ट करती है, और क्लाउड को इफेक्ट करेगी तो हमारी रेनफॉल भी इससे इफेक्ट होगी, और इसे इनडायरेक्ट ग्रीन हाउस गैस आप यहाँ पे कह सकते हैं। और इससे सल्फ्यूरिक एसिड भी फॉर्म होता है और आपकी एसिड रेन जो है वो भी इसके कारण हो सकती है। इसके बाद हमारे पास है जी नाइट्रोजन ऑक्साइड्स, ये भी यहाँ से एमिट होते हैं। अब कहा गया आपके नाइट्रोजन ऑक्साइड्स अलग हैं और नाइट्रस ऑक्साइड्स, ये दोनों अलग-अलग चीजें हैं, इनमें कंफ्यूज मत होना कि नाइट्रोजन ऑक्साइड्स और नाइट्रस ऑक्साइड्स हम समझते हैं एक है, ये दोनों एक नहीं है, ये दोनों अलग-अलग है। कहा गया unlike nitrous oxides, nitrogen oxides are not technically green house gases.
नाइट्रोजन ऑक्साइड्स आपके ग्रीन हाउस गैसेस नहीं है, बट ये भी आपके एनवायरनमेंट पे इंपैक्ट डालते हैं। अगर आप इन्हें इनहेल कर लें गैसेस के फॉर्म में तो आपको रेस्पिरेटरी इश्यूज यहाँ पे आ सकते हैं और अल्टीमेटली ये भी एसिड रेन और स्मोक को फॉर्म करवा सकते हैं। इसके अलावा आपका ऐश भी एमिट होता है आपके इन थर्मल पावर प्लांट से। तो ये सारी चीजें जो हैं आपके थर्मल पावर प्लांट से एमिट होती है, तो आपको पता होना चाहिए कि कौन कौन से पॉल्यूटेंट्स आपके थर्मल पावर प्लांट से निकल रहे हैं और इस पे एग्जामिनेशन में सवाल भी पूछ चुके हैं, इस पे एग्जामिनेशन में सवाल भी पूछ चुके हैं। और इसीलिए my dear friends इस सवाल का आंसर हमारे पास क्या है जी, ऑप्शन नंबर सी है। तो ये दोनों आपकी थर्मल पावर प्लांट से निकल रही हैं और ये टेक्निकली ग्रीन हाउस गैस नहीं है, बट हमारे एटमॉस्फेयर पे इंपैक्ट डालती हैं। तो ग्रीन हाउस गैस की ना एक तो वो लिस्ट आप याद कर लेना, ये जो लिस्ट है ना ये लिस्ट आप याद कर लेना, लिस्ट, लिस्ट आपको रटी होगी तो आपको काफी आसानी रहेगी, काफी आसानी आपको हो जाएगी। लो जी बढ़ते हैं आज के अगले सवाल की तरफ। इस टॉपिक पे भी सवाल पूछे जा रहे हैं। ये सवाल है जी, a sound's loudness is measured in decibels. In this regard which of the following is are true? Normal conversation is about 60 decibel. In general sounds above 85 decibel are considered harmful. बताइए जी, बताइए जी, एस, इस पे जुड़े सवाल भी देखे, देखने को मिल रहे हैं। मोस्ट वेलकम मनीषा जी, बहुत अच्छा लगा कि आपको हमारे सवाल जवाब पसंद आ रहे हैं। आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं और आप हमारी ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं, Everstudy Classes के नाम से आपको मिल जाएगी। आपके आंसर्स आने शुरू हुए हैं। यहाँ पे देखिए नॉइस पोल्यूशन जो है, डेसिबल जो है उससे लिंक किया जाता है कि हमारी साउंड कितनी लाउड है उसे डेसिबल की फॉर्म में हम मेजर करते हैं। और आपके आंसर्स यहाँ पे क्या आ रहे हैं, बी, सी और डी के आ रहे हैं। मेजॉरिटी मुझे लग रहा है सी कह रही है और मेजॉरिटी यहाँ पे बिल्कुल सही कह रही है। साउंड कितनी लाउड है उसे डेसिबल्स में मापते हैं। और आपकी जो नॉर्मल कन्वर्सेशन है, देखिए यहाँ पे मैंने आपके लिए नोट करके रखा है, ये सारे लिंक जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये मैंने सारे पहले से ही आज कॉपी करके रखे हैं, अभी आपके साथ पीडीएफ फॉर्म में शेयर कर दूंगा। आप इन्हें डिटेल में देखना चाहे तो देख सकते हैं, नहीं भी देखना चाहे तो ये जो बातें यहाँ पर डिस्कस की हुई हैं बस उन्हें देख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो एक बार जल्दी से बता देते हैं आपको। तो कहा गया जी आपकी जो साउंड है उसकी लाउडनेस हम मेजर करते हैं हमारे डेसिबल्स में। जो हम नॉर्मल बातचीत करते हैं उसकी जो डेसिबल्स है वो है 60 डेसिबल। जो आपके लॉन मोअर होते हैं, रॉक कंसर्ट होते हैं जहां पे बहुत तेज तेज गाने वाने चलाए जाते हैं, तो वहां पे आपकी जो साउंड है वो 90 से 120 डेसिबल तक भी पहुंच जाती है। इन जनरल कहा गया अगर आप 85 डेसिबल से ऊपर की साउंड सुन रहे हैं तो वो आपके लिए हार्मफुल है, तो आपको नुकसान दे सकती है। एक दो बार सुन लिया रॉक कंसर्ट तो दिक्कत नहीं है, अगर रोजाना सुनेंगे तो आपको दिक्कत हो सकती है। एवरेज डेसिबल्स भी बताए गए कि किसके क्या क्या डेसिबल्स हैं यहाँ पे। नॉर्मल आप देख सकते हैं आपके घर की नॉइस के, नॉर्मल कन्वर्सेशन के, ऑफिस नॉइस के, वैक्यूम क्लीनर के, ये आपके नॉइस लेवल्स हैं। बट इससे ऊपर अगर हम जाते हैं, हैवी ट्रैफिक है हमारे पास, शाउटेड कन्वर्सेशन है, आपका मोटरसाइकिल है, स्कूल डांस है, चेनसो है आपकी, ये सब चीजें, गन शॉट है आपका, रॉक कंसर्ट है आपका, ये सब चीजें जो है ये आपके 85 डेसिबल से ऊपर जा रहे हैं और ये आपके हार्मफुल कंसीडर किए जाते हैं। जैसे जैसे लाउड, लाउडनेस जो है वो बढ़ेगी वैसे वैसे हमारे जो ईयर्स हैं उन पर डैमेज यहाँ पे बढ़ सकता है। तो बस इतनी सी बात आपको यहाँ पे बतानी थी और इसीलिए आंसर है जी ऑप्शन नंबर सी, इसीलिए आंसर है जी ऑप्शन नंबर सी। बिल्कुल, चलो सूजी कह रहे हैं sir your classes are very good, I have downloaded the app. बहुत बढ़िया जी, पूरा फायदा उठाइए हमारी क्लासेस का और एग्जामिनेशन में अच्छे अच्छे मार्क्स लेकर आइए, अच्छा अच्छा रिजल्ट लेकर आइए। अब आखिरी सवाल है आज का, इसका आंसर भी देते जाइए। Which of the following greenhouse gases has the least atmospheric life? इनमें से किस ग्रीन हाउस गैस की एटमॉस्फेरिक लाइफ जो है वो सबसे कम है? Carbon dioxide, sulphur hexafluoride, methane और नाइट्रस ऑक्साइड। इनमें से किसकी बताइए जी, इनमें से किसकी लाइफ सबसे कम है? रिवीजन वीडियोस डल रखी हैं हमारे चैनल पे ही, आप रेफर कर सकते हैं उन्हें। आंसर्स आ रहे हैं मेरे पास बी और सी के, बी और सी के आंसर आ रहे हैं हमारे पास। मिक्स चल रहा है बिल्कुल बी और सी का। Most welcome Shivani ji. Sir आपने इसका आंसर ही नहीं यहाँ पे लिखा, डायरेक्टली लिंक डाल दिया, आंसर नहीं मार्क किया, कोई दिक्कत नहीं है। अ, इसका आंसर my dear friends हमारे पास जो है वो मीथेन होने वाला है, मीथेन होने वाला है इसका आंसर। चलिए मैं आपको लेकर चलता हूँ। अ, ये टेबल आप देख सकते हैं यहाँ पे आपकी स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा ये टेबल, थोड़ा सा ये लाइट फॉन्ट में है, चलिए कोई दिक्कत नहीं है, उम्मीद करते हैं आप तो कुछ कुछ दिख ही रहा होगा आपको। तो यहाँ पे हमारे पास ग्रीन हाउस गैसेज हैं, उनके फार्मूला है और ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल है over a hundred year time period और इनकी एटमॉस्फेरिक लाइफ टाइम यहाँ पे लिख रखी है इन ईयर्स। तो ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल जो है वो कार्बन डाइऑक्साइड की रिस्पेक्ट में नापा जाता है और इसीलिए कार्बन डाइऑक्साइड का ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल जो है वो 1 है और उसकी लाइफ टाइम यहाँ पे क्या हो गई, 100 ईयर्स के बेसिस पे लिया था और इसीलिए इसकी 100 ही हो गई। इसके मुकाबले बाकियों को देखते हैं, इसके मुकाबले अगर बाकियों को देखें तो मीथेन जो है हमारा वो उसकी 25 टाइम्स ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल जो है वो इससे ज्यादा है और उसकी एटमॉस्फेरिक लाइफ यहाँ पे कम है। नाइट्रस ऑक्साइड की बात करें, नाइट्रस ऑक्साइड की हमारे पास ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल ज्यादा है और उसका लाइफ टाइम भी ज्यादा है। इसके बाद है जी क्लोरोफ्लोरोकार्बन और हाइड्रोफ्लोरोकार्बन, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, जिनकी ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल तो बहुत ही ज्यादा है, 10,000 14,000 तक है और एटमॉस्फेरिक लाइफ भी इनकी काफी ज्यादा है। सल्फर हेक्साफ्लोराइड और नाइट्रोजन ट्राईफ्लोराइड, सल्फर हेक्साफ्लोराइड और नाइट्रोजन ट्राईफ्लोराइड ये तो बहुत ही आगे हैं, इनकी तो पोटेंशियल और इनकी लाइफ टाइम बहुत ही ज्यादा है, तो आपके लिए बहुत ज्यादा हानिकारक है ये। तो ये टेबल जो है ना ये आपको याद रख लेना है, ये टेबल आपको पता होना यहाँ पे चाहिए। अगर टेबल पता होगा ये आपको तो आपको काफी आसानी हो जाएगी।
देखिए यहाँ पे बताया गया कि आपकी ये दोनों चीजें जो हैं आपके एटमॉस्फेरिक गैसेस के ग्रीन हाउस इफेक्ट की स्ट्रेंथ को डिटरमाइन करते हैं। देखो दोनों चीजें यहाँ पे लिख रखी है ना, एक ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल लिख रखा है और एक लिख रखा है एटमॉस्फेरिक लाइफ टाइम। ये दोनों चीजें जो हैं ये आपकी बताती हैं कि कौन सी गैस के अंदर ज्यादा हिम्मत है ग्रीन हाउस इफेक्ट करने की। पहला है जी ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल। तो कहा गया जी जिसका ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल ज्यादा है वो आपकी अर्थ को ज्यादा गर्म करेगा as compare to the same amount of carbon dioxide. और दूसरा हमारे पास है एटमॉस्फेरिक लाइफ। अब जिस गैस की एटमॉस्फेरिक लाइफ हमारे पास ज्यादा है वो हमारे लिए ज्यादा डेंजरस है, वो ज्यादा हमारे ऊपर ग्लोबल वार्मिंग करेगा, ग्रीन हाउस इफेक्ट ज्यादा करेगा। तो ये बातें आपको पता होनी चाहिए, तो ये बातें भी आपको पता होनी चाहिए जी, इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से। तो मीथेन जो है आपका कार्बन डाइऑक्साइड से ज्यादा है ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल, बट क्योंकि इसकी लाइफ टाइम कम हो जाती है इसीलिए इस पे ज्यादा डेंजरस इसे हम कार्बन डाइऑक्साइड के मुकाबले कंसीडर नहीं करते। हालांकि ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट ग्रीन हाउस गैस है हमारे लिए। तो इसका आंसर यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन नंबर सी मीथेन होने वाला है। हाँ जी, अमीरा कह रहे थैंक यू, मोस्ट वेलकम जी। शिवानी बिल्कुल आपका आंसर मीथेन सही है। अ, मधु कह रहे एकदम ऐसे एकदम बैठ जाता है दिमाग में, आप घुमाने ले जाते हो। हाँ बिल्कुल, घुमाने लेके चलते हैं आपको तो आपके दिमाग में चीजें बैठ जाती हैं ना, आपको याद आ जाता है कि हाँ सर घुमाने लेके गए थे और वहां से इसका आंसर मिला था, इसीलिए लेकर चलते हैं। बिल्कुल ज्योति याद कर लेना, कोई बात नहीं, लेट हो गए तो। या ये माय डियर फ्रेंड्स था आज आपके साथ हमारा डिस्कशन। तो माय डियर फ्रेंड्स, एग्जामिनेशन बहुत ही नज़दीक है और पॉजिटिव रहिए, सोचिए कि मैं एग्जामिनेशन को क्रैक कर सकता हूं और आप कर लेंगे, डेफिनेटली कर लेंगे। अगर आपने मेहनत करी है तो उसका रिजल्ट आपको डेफिनेटली मिलेगा, आपकी मेहनत वेस्ट नहीं जाएगी, आपका हार्डवर्क पे आपको करेगा। थोड़ी सी टेंशन अगर आपको है तो बिल्कुल भी घबराइए मत। देखिए थोड़ी सी टेंशन जो है सभी को होती है, मुझे भी टेंशन है यहाँ पे कि मेरे, मैंने आपके साथ साथ मैंने भी काफ़ी टाइम यहाँ पे इन्वेस्ट किया है और काफ़ी ज़्यादा एफर्ट्स किए हैं आपके साथ, तो थोड़ी टेंशन तो यहाँ पे मुझे भी है। बट यहाँ पे हमें कहीं ना कहीं अंदर से पता है कि हमने काफ़ी हार्डवर्क आपके लिए किया है और आपने भी काफ़ी हार्डवर्क किया है, तो कहीं ना कहीं हमें रिजल्ट जो है डेफिनेटली मिलेगा। और इसी उम्मीद के साथ माय डियर फ्रेंड्स आप मेहनत करते जाइए, जो लिमिटेड टाइम है उसमें अच्छे से रिवीजन कीजिए और कम से कम एक मॉक टेस्ट तो जरूर आप लगा के देखना, कम से कम एक मॉक टेस्ट लगा के देख लेना। पढ़ाई करने के साथ साथ एनटीए वाले फॉर्मेट में फ्री मॉक टेस्ट हमारी वेबसाइट से भी आपको मिल जाएगा, उसका लिंक अलग से यूट्यूब पे भी शेयर कर दूंगा। उससे आपके डेफिनेटली इंप्रूवमेंट होगी आपकी परफॉर्मेंस के अंदर, आप डेफिनेटली ज्यादा कॉन्फिडेंट फील करेंगे एग्जामिनेशन पैटर्न को लेकर। तो आज ये था हमारा डिस्कशन। अगर आपको ये पसंद आया तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और दोस्तों के साथ शेयर करना। कोई क्वेरी है तो मेल कीजिए, व्हाट्सएप कीजिए, कॉल कीजिए, फेसबुक और टेलीग्राम पे फॉलो कीजिए। वेबसाइट का लिंक आपको दिया है और हमारी फ्री लर्निंग ऐप भी आप गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं।
ज्योति कोई बात नहीं, क्लास को दोबारा से देखना। Thank you Poonam Pandey ji, most welcome Niharika, Sumit, Chetna, Kritika, Madhu, Anil. Niharika कह रहे लगता है सब भूल गए। देखिए कोई डरने वाली बात नहीं है। देखिए मैंने आज जो आपके साथ सवाल डिस्कस किए ना, वो सवाल बहुत टेढ़े थे। अगर आपको ये सवाल देख के लग रहा है कि हम सब भूल गए तो डरने की जरूरत नहीं है। ये सवाल हमने जान के टेढ़े लिए थे ताकि ऐसे सवाल एग्जामिनेशन में आए तो आप इनका आंसर दे सके। अगर आसान सवाल लेते तो आप डेफिनेटली उनके सही सही आंसर दे देते। तो जान के थोड़े से टेढ़े सवाल लिए थे, बट आप यहाँ पे बिल्कुल भी नाराज मत होइए, निराश मत होइए। आप जो है अपनी तैयारी जैसे कर रहे हैं वैसे चालू रखिए, डेफिनेटली आपकी मेहनत का रिजल्ट आपको मिलेगा। Most welcome Shekhar, Abhilasha, Trinath. Okay जी, कोशिश करेंगे इसका भी रिवीजन करा दे Poonam. Thank you Niharika ji, most welcome Kanchan, thank you Abhilasha, most welcome Nitin, Jitandi Malik. चलो तो इस सेशन को मैं यहाँ पे एंड कर रहा हूँ। रिवीजन करते रहिए, पॉजिटिव रहिए। आपने अगर मेहनत करी है तो आपको रिजल्ट मिलेगा। कहीं ना कहीं आप अंदर से जानते हैं कि मैंने मेहनत करी है और आपको उसका रिजल्ट डेफिनेटली मिलेगा। रिवाइज करते जाइए, रिवाइज करते जाइए, जो चीज़ें आपने पढ़ी हैं उसे रिवाइज करते जाइए बार बार, क्योंकि भूल जाते हैं उन चीज़ों को। कई चीज़ें तो ऐसी हैं जो कि एक दो दिन पहले पढ़नी बहुत ज़रूरी होती हैं। जो फैक्ट्स हैं आपको याद करने हैं, कौन सा एग्रीमेंट कहाँ हुआ था, कौन सा प्रोटोकॉल कब हुआ था, ग्रीन हाउस गैसेस का क्या ऑर्डर है, ये सब ये सब चीज़ें जो है रट्टा मारने वाली हैं, याद करने वाली हैं। ये अगर आप एक दो दिन पहले नहीं इन चीज़ों को रटोगे तो आपको याद नहीं रहेंगी। कोई कंसेप्ट नहीं समझना इसके अंदर, ये सिर्फ रटने वाली चीज़ें हैं। तो इन चीज़ों को आप रटो, ऐसी चीज़ों को आप रटो, कौन सी एजुकेशन कमीशन कौन से ईयर में आई, ये सारी चीज़ें जो हैं आपको एग्जामिनेशन में काम आने वाली हैं और इस समय आपको ये सारी चीज़ें भी रट लेनी है। चलिए तो my dear friends, आप सभी का मोस्ट welcome है जी। तो टेलीग्राम पे अभी डाल रहा हूं मैं इसे, इस सेशन को मैं एंड कर रहा हूं। बाय।